आज में आपके साथ सेयर करने वाली हूं दही बड़े और चाट में इस्तिमाल की जाने वाली खटी मीठी चटपटी इमली की चटनी और उसके साथ ही हम बनाएंगे ग्रीन चटनी आप इस इमली की चटनी को जो है छह महिने तक आप इसे इस्टोर करके रख सकते हैं खराब देखिए दो मीडियम साइज के टुकड़े हैं तिमली को इस तरह से हम चोड़ तुकड़ों में तोल लिया है अब इसमें हम एक कप गरम पानी हम डालेंगे पानी आपको इतना डालना है कि इमली जो है ठीक ठाक अच्छे से बीड़ी रहे इसको अच्छे से मिस कर लेंगे कि इसका हम ढगा देंगे और इसको दो घंटे के लिए हम छोड़ देंगे ताकि इमली जो है अच्छे से फूल जाए हम अच्छे से हम डालेंगे इसको ग्रूति पब हम डाला लेंगे और जो इसके रेसे हैं उसको हम अलग कर लेंगे मैंने सारे इमली के पल्प को निकाल लिया है जो थोड़े बहुत रेसे में इमली के पल्प लगे हैं इस तरह से थोड़ा सा पाई डाल करके इसको हम अच्छे से दबा दबा करके हम निकाल लेंगे ये कितना पर दिखाшт Anytime को आसानी होगी चटनी बनाने में करी यहां पर से थोड़ा सा कम एम्ली का पल्प में एक हैं तो शेय vessel अशेल पानिज Kasim येधरते देख कर गिंदी करतेन मेंड़ामानि दंने केया शवर्प अब पनी डालें झाल देंगी मीठा पसंदें आप एक कब लिए तरहा है ता कि जल्दी से मल्ट कर लेंगे गुर्ण अच्छे मेल्ट हो गया है इसको हम छान लेंगे कभी क्या होता है ना कि गंदरी वगरा होती है जब हम खाते हैं तो किरीजि लगती है इसलिए आप गुर को मेल करके जरूर चान लें तियां पर देखिए मैंने इसको चान लिया वैसे गुर्ट विल्कुल साफ था इसमें कुछ था नहीं चानने के बाद इसमें हम कुछ मसाले हम डालेंगे तो सबसे पहले यहां पर आदि चीर सब्सक्राइब हैं और आधके पाउडर दीये सब्सक्राइब तक हम डाले εδώ के सब्सक्राइब 6 यहां पर देखिए चतनी जो है काफी गाड़ी सी हो गई है आप इसे चाला दिन के लिए इस्टोर नहीं करना चाहते हैं ताप इसी स्टेज पर इसको आप उतार सकते हैं लेकिन मैं इसको जो है लंबे समय तक लिए स्टोर करने वाली हूं यह कम से कम 6-7 महिने तक खराब नह कि इसको मैंने थोड़ी दिर और पका लिया इस पैजलर से जब मैं इसको गया रही हूं तो जो लास्ट ड्रॉप है काफी देर से गिर रही है जैदा हमें चटनी को नहीं पकाना है क्योंकि यह ठंडी होने के बाद और भी गाड़ी हो जाती है तो गैस को बंद कर देंगे इस तरह जो है फिंगर से भी आप चिक कर सकते हैं दो मुलियों के बीच में आप चटनी को लगाएं और इस तरह से करेंगे तो दिया देखिए इसमें एक तार बन रहा है तुमारी चटनी में थोड़े से खरबूजे की बीच हम डालेंगे तो गैस पर मैंने एक कटोरी करने तो आप जरूरब जाल कर डाले यह खाएंगे कास्ट सरह भाएंगेु छटनी को निकाल लेंगे को झालने के बाद किसी साफ सुखे कास की डिपे अप पलास्टिक डिपे खेंजि जिया верх तक हैं से से कहto देख लिते हैं घ्रीन चाटनी को किसे बनाना है यहां परमें एक अश्युक्ति कर लेशन एक इंट रख को मैंने चुछी टुक्ड नौ कर करके लिया है और नहीं के पर मैंने एक निगु कारण डालें एक चोटी चमढ चांचुर का पाउडर डाल सकते हैं और फोडा सादा कादी चोटी जमर भुनेवे जीरे का पाउडर और थोड़ा सा पाई डाल करके इसको हम पीछ लेंगे तियां पर आपको चटनी को जो है गाड़ा नहीं रखना है इतना पतला जो है बना करके आपको तयार करना है इस हरी चटनी को जो है दो दिन तक फ्रिज में रख करके आप खा सकते हैं दो दिन तक ये खराब नहीं होगी इस हरी चटनी को जो है दो दिन तक फ्रिज में रख करके आप खा सकते हैं दो दिन तक ये खराब नहीं होती है वो फ्रेंट्स आपको आज कि ये वीडियो पसंद आई होगी, अगर पसंद आई वो फ्रेंट्स तो फ्लीज हमारे चैनल को लाइक और जादा से जादा सेयर और सस्क्राइब जरूर करिएगा, बिल आइकन प्रेस करके और पे क्लिक जरूर करिएगा, लगी मैं जब भी कोई वीडियो अपलोड करूँ तो उसकी नोटिफिकेशन सबसे पहले आपको मिले, तो कल मिलते हैं ऐसी एक और नई रेस्पी के साथ, तक तक के लिए टेके यार, और बाबाई